Sanghya. संज्ञा के मुख्यतः पाँच भेद होते हैं। एक, व्यक्तिवाचक। परिभाषा, जिस संज्ञा से किसी एक ही वस्तु, पदार्थ अथवा व्यक्ति का बोध हो। दो, जातिवाचक। परिभाषा, जिस संज्ञा से किसी एक ही प्रकार की वस्तुओं, पदार्थों अथवा व्यक्तियों का बोध हो। तीन, समूहवाचक। परिभाषा, जिस संज्ञा से किसी वस्तु या व्यक्ति के समूह का बोध हो। चार, द्रव्यवाचक। परिभाषा, जिस संज्ञा से माप तौल वाली वस्तु का बोध हो। पाँच, भाववाचक। परिभाषा, जिस संज्ञा से पदार्थ में पाए जाने वाले धर्म या गुण, अवस्था अथवा व्यापार का बोध हो। द्रव्यवाचक एवं भाववाचक संज्ञा का प्रायः बहुवचन नहीं होता। संज्ञा के निरूपांतर या विकार तीन कारणों से होते हैं। एक, लिंग। परिभाषा, संज्ञा के जिस शब्द से स्त्री या पुरुष की जाति का बोध हो। दो, वचन। परिभाषा, विकारी शब्दों के जिस रूप से संख्या का बोध हो। तीन, कारक। परिभाषा, संज्ञा के जिस रूप से उसका संबंध वाक्य के किसी दूसरे शब्द के साथ प्रकाशित होता है, उस रूप को कारक कहते हैं। हिंदी में लिंग के दो भेद हैं, एक पुल्लिंग और दूसरा स्त्रीलिंग।